Octopus का खून आखिर नीला क्यों होता है? और क्या आपको पता है कि ये घर असल में caterpillar ने बनाया है? इस दिवाली पर Ayodhya में एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया गया। और क्या आपको पता है कि जो mortalkombat गेम था उसमें जो एक्शन होते थे वो असली इंसानों के होते थे। और भी अमेजिंग फैक्ट्स देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। So let's begin. Fact number nineteen, क्या आपको पता है कि किस हाथी के सबसे बड़े दांत है? बागेश्वर नाम के इस हाथी के दांत असल में सात से आठ फीट के हैं, जिनको the coolest tester कहा जाता था और इस हाथी को सभी इसकी शांति के लिए जानते थे। फैक्ट नंबर अठारह, baobabtree नाम का एक ट्री होता है जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है और इसकी सबसे खास बात यह है कि ये इसके अंदर एक से डेढ़ लाख लीटर पानी स्टोर कर सकता है और इस पेड़ के अंदर हमेशा ही इतना पानी होता है। फैक्ट नंबर सत्रह, न्यूयॉर्क में एक घड़ी है जिसको दी डोमेसडे क्लॉक कहा जाता है और इस घड़ी की सबसे खास बात यह है, ये बताती है कि हवा पानी से आने वाली आपदाओं से बचने के लिए हमारे पास कितना समय है। फैक्ट नंबर सोलह, क्या आपको पता है कि जापान में एक रेल कंपनी ने अपने ग्राहकों से एक बार माफी मांगी क्योंकि एक ट्रेन पच्चीस सेकंड पहले ही अपने स्टेशन से निकल गई थी, तो इसके लिए ऑपरेटर ने उन सभी से माफी मांगी। फैक्ट नंबर पंद्रह, mortalkombat जो गेम था उसमें कैरेक्टर को डिजाइन करने के लिए और उसमें मूव्स दिखाने के लिए असल में रियल फुटेज का इस्तेमाल किया गया था, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि हर एक मूव को उन्होंने शूट करके डाला है। फैक्ट नंबर चौदह, क्या आपको पता है कि अंटार्कटिका के अंदर सात चर्च है जिनको की विजिटर्स अपने आसपास देख सकते हैं और ये असल में बर्फ के अंदर बनाए गए हैं। फैक्ट नंबर तेरह, रशिया के अंटार्कटिक स्टेशन में असल में चेस को बैन कर दिया गया है क्योंकि उन्नीस सौ उनसठ में दो लोगों के बीच में चेस मैच चल रहा था, जिसमें से एक आदमी को मैच के बीच में इतना गुस्सा आ गया कि उसने बर्फ हटाने वाली कुल्हाड़ी से उस पर हमला कर दिया। फैक्ट नंबर बारह, ब्रिटेन की बयालीस इयर्स की एक महिला ने लोगों को झूठे कैंसर होने का दावा किया और सत्तर हजार डॉलर इकट्ठे कर लिए, जिनको कि उन्होंने कर्ज देने के लिए और अच्छी लाइफस्टाइल जीने के लिए इस्तेमाल किया। फैक्ट नंबर ग्यारह, क्या आपको पता है कि हैदराबाद इंडिया की ग्रीनेस्ट सिटी बनने का सबसे पहला मुकाम जीत चुकी है और उन्होंने वर्ल्ड ग्रीनेस्ट सिटी दो हज़ार बीस का इंटरनेशनल अवार्ड भी जीता। फैक्ट नंबर दस, अगर वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात हो ही रही है तो इस दिवाली Ayodhya में भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया गया। तो Ayodhya में पंद्रह लाख छिहत्तर हजार दिए जलाए गए, जो कि एक Guinness Book of World Record बन गया। फैक्ट नंबर नाइन, क्या आपको पता है कि अगर आपको अपने कंप्यूटर को दो तीन मिनट के लिए छोड़कर जाना है तो आप माउस के नीचे अपनी एक घड़ी को रख दो, तो इससे आपका कंप्यूटर तब तक एक्टिव रहेगा जब तक आप उसके पास वापस नहीं चले जाते। फैक्ट नंबर एट, जिस भी इंसान ने इस प्लेट को बनाया है, प्लेट को देखकर आप उसका मैसेज तो समझ ही चुके होंगे कि जितना खाना आप अपनी प्लेट में छोड़ते हो उसके लिए कई लोग तरसते हैं। Fact number seven, Jack Daniel नाम की एक बियर की ब्रांड है जो कि जैक डेनियल के नाम से ही बिकती है, पर इसमें सबसे अलग बात यह है कि जैक डेनियल अपने एम्प्लॉइज को हर महीने की सैलरी के साथ उनको एक जैक डेनियल की बोतल फ्री देते हैं। फैक्ट नंबर सिक्स, सपने तो हम सभी को आते हैं, लेकिन जिन लोगों को स्पष्ट सपने आते हैं जिसमें कि हमको पता होता है कि ये सपने में क्या क्या हुआ है, तो वो लोग नॉर्मल लोगों की तुलना में रियल लाइफ में ज्यादा अच्छे से अपनी प्रॉब्लम्स को सोल्व कर लेते हैं। फैक्ट नंबर फाइव, I Q के बारे में तो आपको पता ही होगा, तो जिन लोगों का I Q ज्यादा होता है वो नॉर्मल से ज्यादा आलसी दिखते हैं क्योंकि वो चीजों से आसानी से बोर हो जाते हैं और वो अपना ज्यादातर टाइम सोचने में इस्तेमाल करते हैं। फैक्ट नंबर फोर, क्या आपको पता है कि सूरज जो है वो असल में व्हाइट कलर का है, लेकिन अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है इसके कारण हमको वो येलो कलर का दिखता है। Fact number three, webworm moth नाम का एक caterpillar होता है जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। तो इस caterpillar की सबसे खास बात यह है कि ये अपना घर बनाने के लिए लकड़ियों की छोटी छोटी डंडियों का इस्तेमाल करता है और इसके ये घर कुछ इस तरीके के दिखते हैं। फैक्ट नंबर टू, दुनिया भर में कई ऐसी बीमारियां आई है जो कि अचानक से फैलने लगी है, पर ऐसा सिर्फ अभी ही नहीं बल्कि सालों पहले भी हो चुका है। चौदह सौ पचासी में लोगों को एक मिस्टीरियस डिसीज होने लगा था, इसका नाम स्वेटिंग सिकनेस था और इसमें लोगों को अचानक से पसीना निकलना चालू हो जाता था और कुछ घंटों में इनको बहुत ज्यादा पसीना आ जाता था। और इस बीमारी से इंग्लैंड और यूरोप जैसे देश भी बहुत ज्यादा प्रभावित हुए थे और इस चीज से लोगों की एक घंटे में मौत हो जाती थी। और पंद्रह सौ इक्यावन के बाद ये एकदम से गायब होने लगा और ऐसा कैसे होता था, ये कहाँ से फैला था, ये अभी तक नहीं पता। और इस बीमारी के चलते हजारों लोग मारे गए। फैक्ट नंबर वन, पूरी दुनिया में लगभग निन्यानवे परसेंट जीवों के जो खून का कलर होता है वो रेड होता है, लेकिन octopus के जो खून का कलर होता है वो असल में ब्लू होता है। तो octopus के खून में ऐसा क्या होता है? तो साइंटिस्टों को research के बाद ये बात पता चली कि इंसानों में जो ब्लड होता है वो असल में आयरन बेस्ड होता है और लगभग हर जीव में आयरन बेस्ड ब्लड ही होता है, लेकिन octopus में इसका उल्टा कॉपर बेस्ड ब्लड होता है और इसी कारण से उसका ब्लड नीला दिखता है। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना।